मस्कार दोस्तों स्वागत है आपका यूटूब चैनल इबिटेक में दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी टीजिटी पीजिटी भरती 2022 विग्यापन के बारे में टीजिटी पीजिटी 2016-2021 समायोजन के बारे में इसके अलाव पीजिटी 2020 हिंदी परवडाम के ब सच्चूस आपने क्या बताया है सारी अपडेट को इस वीडियो में कवर करेंगे वीडियो को आप लोग लाइक और सेर कर दीजिएगा उससे पहले जो भी छातर सुपर्टेट की तयारी करें उनके लिए मातपूर सुचना आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सुपर्टेट 2022 के लिए बेस्ट बुक के बारे में जो की चच्चू पप्लिकेशन दोरा जारी की गई है इस पुस्तक में आपको 5000 से जादा बावकल पी प्रसन मिलेंगे चार मां का करेंट अफ हेर मिलेगा पिछले दो जो सुपर्टेट के एकजाम हुए 18 और 19 दोनों के प्रसनपतर हल सहीत यहां पर दिये गए और संपूर्ण जो सलेबा से उसको डिटेल्ड रूप से आसान वासा में कवर किया गया है और जैसे बुक में आगे बढ़ेंगे यहां पर विसेवार जो है पिछले दो बढ़तियों में जो जो प्रसन जिस जिस टॉपिक से पूंचेगे उसके बारे में यहां पर बताया गया है जिससे आप यह समझ सकते हैं कौन सा टॉपिक ज्यादा इंपोर्टेंट है पुष्तक की भासा काफी आसान सारी चीज़े बहुत आसाने से आप लोग इसमें समझ सकते और अपने तयारी कर सकते हैं गाइड बुक के अलावा इनकी प्रैक्टिस हिट के भी बुक आती है जो कि आप अलग अलग या कंबो की रूप में आप ले सकते हैं आपके नजदे की बुक इस्टॉल पर भी सारी बुक्स मिल ज जाएंगी अगर आप उनलाइन परिशेज करना चाहिए तो लिकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिये गए एक बार चेक आउट जरूर करें अब दोस्तों वीडियो में बढ़ते हैं और जानते हैं मातपूर सूचना है सबसे पहले दोस्तों आप लोग बता दें कि सु वारता होई वारता के क्रम सच्चिव साब ने सबसे पहला जो परस ने पहुंचा गया वह यह था कि टिजटी पीजटी 2016 वाले जो भी समयोजन के चात्रें उनकी जोएनिंग कब तक होगी तो इसके क्रम में सच्चिव साब ने बताया कि 2016 वाले जो भी बढ़ थी हैं दोज रिक्तपद आये हुए हैं उन्हीं में से समयोजित करके की जाएगी तो आप लोग जानते हैं उत्तरपदेश लोग से आयोग उन्हें अधियाचन 20 दिसंबर तक पुरा ले लिया है रिक्तपदों का बैवरा आ चुका है लेकिन चैनवोड को अभी थोड़ा सा टाइम है कि 20 जनवरी तक हमें समय दीजिए 20 जनवरी तक इनका जो समयोजन है वो कर देंगे प्रयास करेंगे इसके बारे में ठीक है तो समयोजन वाले जो जो भी 2016 वड़ती कि उनका समयोजन मान लीजिए लगबग 20 दिन अभी और लगेगा इससे जादा भी लग सकता है एक जो देट दी उन्होंने 20 जनवरी की असपास दी है ठीक है अब 2021 वाले समयोजन मुद्य को लेकर कि उन्होंने काया कि इसमें अभी थोड़ा सा और समय लगेगा यहनिए 2016 का समयोजन पहले होगा उसके बाद 2021 वाले छात्रों का भी समयोजन यहां पर होगा क्योंकि 2021 में बहुत सारे मामले यहां पर हैं तो इनको थोड़ा सा समय ज़्यादा लगेगा परतिच्छा सूची के बारे में अपर देट हिसा वाले जो भी उछ शात्र हैं इनको अभी और ज्याद समय लगेगा क्योंकि परतिच्छा सूची में जब तक 2021 की सभी बिड़तिंग नहीं हो जाती पूरा बहुत सारे ऐसे भी अब बढ़ती हैं जैसे किसी कारण के उनसे जुआनिंग नहीं हो पा रही कालेजों में तो वहां के जिला के जो डियाव सदिकारी होते हैं वह चैन बोर्ट को एक दूसरे कालेज का विकल्ब देते हैं कि इस कालेज में सीट नहीं है जहां पर उनके ऑलोर्डकिया गया था पहुंच रह ऊबुकर पास कें पॉर नमायम मामलों को लेकर करकि जो चैन बोर्ड बात करेंगे अगली अपडेट के बारें में पिज़िटी हिंदी मामले को ले करके दोस्तों आप लोग जानते हैं पिज़िटी हिंदी मामले में एक question को ले करके विवाद था और मामला high code गया था तो high code से इस मामले में रोक लग गई थी अब हाई कोर्ट से मामला सुलज गहा चैन बोर्ड ने का है कि हाँ वाकई ही में कुष्टन में कलती हुई है और चैन बोर्ड इसका परड़ाम जो है बदलने के लिए राजी है अब दोस्तों यहाँ पर मामला यह है कि आज जो अपडेट मिली है चैन बोर्ड से चेन बॉड ने का है कि इसकी जो सूची है समभावता आज ही आज साम तक या राद तक जारी कर देगा चेन बूर्ड, नोटिस जारी कर देगा, ठीक है कि आगे क्या होना है पिजटी दुजरक किसम है, लेकिन सुचना यह मिली है कि बहुत से ऐसे छातर यां पर हो सकते हैं, बहुत से नहीं तो कुछ तो ऐसे छातर जरूर होगे, जो कि एक क्वेशन के करने जिसका रिजल्ट फेर होगा, तो कहने कि मतलब जो fresh बर्थी सेलेक्ट होंगे, संसोदित रिजल्ट जारी होने के बाद जो Fraz अब घरती सेलेक्ट होंगे उनका यहां पर इंटर भी होगा क्योंकि इस wow अगर कोई भी आद पर यहां पर होता तो सब्ट करवाया जायगा और उसके बाद फिर फैणल रिजल्ट जारी किए जाएगा तो इसको लेकर आज राँ तक नोटिस जारी हो सकती हैस JEFF आप लोगों को अपडेट कर दिया जाएगा रही बाद टिजटी पिजटी विग्यापन की तो जारे बारे में चैन बोर्ड ने का या दिया चन तो हमें मिल चुका है लेकिन हमें अब इसमें टाइम लगेगा मोटा मोटा उन्हें बताए कि 20-25 दिन का अभी इनको टाइम हए ख्जाए मिल चैन लगेगा लिकिन का मेंगे से विग्यापन जारी हिए तो छात्रों ने कहा कि जन्मवरी में अभी लगबग एक हप्ते दस दिन के बाद आज 40 संबहन लग जाए फिर आप विग्यापन जारी करेंगे 178 आप जारी से ज्यार रिकों से माद्यम से तो चैन्बोड ने इस मामले को लेकर के कहा कि हम इस पर विचार करेंगे वारता करेंगे जब मिटिंग होगी और इसमें इस सारी चीज़ों को रखेंगे और जैसा कुछ सामले हो गए अब बात करेंगे एक अंतिम अफडेट के बारे में जो की है नोटिस के बारे में दोस्तों आज चैन्वोड द्वारा एक नोटिस जारी हुई है यहां पर आप लोग नोटिस भी देख सकते हैं जो की रिजल्ट को लेकर के प्रदानाचार बढ़ती के यहां पर जो चैन्वोड जारी कर दिया कि किस कॉलेज में किस की सब बढ़ती का चैन हुआ है तो जो भी प्रदानाचार बढ़ती 2011 का जो रिजल्ट है जो पैनल है वो जारी कर दिया गया जो भी बढ़ती सेलेक्ट हुए है वो अपना रिजल्ट यहां से देख सकते हैं आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं अफीसल वेब साइट से इसके लावा हमारी टेलीग्राम चैनल पर भी अवलेवल है वहां से भी आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं और चेक आउट कर सकते हैं जो भी नोटिस चैनल बोड से जारी होगी वह भी हमारी टेलीग्राम चैनल पर मिल जाके तो इसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और पहले कमेंट में भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा वहां से क्लिक करके आप लोग जोएन कर सकते हैं और डाउनलोड करके चेकाउट कर सकते हैं धन्यवाद